Question number 41 is, ये यहाँ पे non terminating non recurring decimal है, हमें इनको सॉल्व करना है, मीन्स इसका मान निकालना है। तो ऐसे क्वेश्चन को करने का तरीका, आ, क्योंकि ये हम कई पेपर अब तक डिस्कस कर चुके हैं तो आई होप आप लोग को क्लियर हो गया होगा। हर एक क्वेश्चन पेपर में लगभग ये रिपीट हो रहे हैं, तो इसको हम 5 डिजिट तक ले लेते हैं, ओके, और फिर इसको सॉल्व करके देखते हैं। ये ऐड करना है तो ये 26262 और ये माइनस का पॉइंट थ्री फोर थ्री नाइन के ऊपर बार है तो ये 43999, ओके, ये दोनों ऐड होंगे और ये माइनस होगा। 3 में से 9 गए यानी कि 13 में से 9 गए 4, यहाँ पे 6 और 2 8, 18 में से 9 गए 9, नेक्स्ट, अ, 12 में से 9 गए 3, नेक्स्ट 6 और 2 8, 8 में से 3 गए 5, और ये, अ, 4 और 2 6, 6 में से 4 गए 2, मीन्स पॉइंट टू फाइव थ्री नाइन, ओके, आगे इस तरीके से आ रहा है। तो एज वी कैन सी पॉइंट टू फाइव थ्री नाइन वो इसी में है, तो option number 3 will be correct. ये यहाँ पर यही आ जाएगा। आपको जब भी ऐसे क्वेश्चन आए ये 3 या 4 या 5 डिजिट तक ले लेना। यहाँ पे मैंने 5 डिजिट इसलिए लिया क्योंकि आंसर में भाई 4 तक दे रखा है, तो हम थोड़ा सा एक और आगे बढ़ के ले लेते हैं। अगर आप ये आगे करोगे तो वो इतना ही आता चला जाएगा, ये रिपीट होता चला जाएगा। तो here option number 3 will be correct. Next question है, what is the sum of the digit of the lowest whole number that should be subtracted from, uh, 52368 so that it becomes a perfect square? Perfect square, uh, जैसे 2 का स्क्वायर 4 होता है तो 4 क्या कहलाता है? परफेक्ट स्क्वायर। 9 एक परफेक्ट स्क्वायर है, 10 एक परफेक्ट स्क्वायर नहीं है क्योंकि किसी भी नंबर को उसी से मल्टीप्लाई करने पे 10 नहीं आता है, तो परफेक्ट स्क्वायर ये वाले नंबर होते हैं। अब 52368 में से क्या घटाएँ कि ये एक परफेक्ट स्क्वायर हो जाए, ओके, तो मीन्स हमें इसका स्क्वायर रूट निकाल करके देखना पड़ेगा। तो 52368 हम इसका स्क्वायर रूट निकालते हैं। सबसे पहले काम हमने पेयर बनाने का किया, टू टू ज़ा फोर वन, नेक्स्ट क्या होता है पेयर, अ, उतरता है, यहाँ पे हो गया दो दूनी चार, अगर यहाँ पे 3 लेंगे तो ये 1 2 9 आ जाएगा, इसलिए हम 2 लेंगे यहाँ पे, तो ये आ गया फोर्टी टू टू ज़ा एट्टी फोर, सोलह और तेईस, तेईस छः उनतीस दस उनतालीस, थ्री नाइन सिक्स एट आ गया। अब यहाँ पे हमारा है 44। देखिए स्क्वायर रूट में अप्रोक्सीमेशन आप लोगों को आना चाहिए। जैसे अगर यहाँ पे एक लेंगे, ये लगभग 450 के नज़दीक है, एक लेंगे 450, यहाँ पे हमें लगभग 4000 के, ए, नियर बाई लेकर के आना है।
तो चार अठे बत्तीस, पाँच अठे चालीस, बत्तीस चार छत्तीस सौ के करीब आएगा अगर हम आठ लेंगे तो। और अगर नौ ले लेंगे तो तो चार निम छत्तीस और नौ मीन्स वो चार हजार से ऊपर चला जाएगा। अब क्वेश्चन में क्या कह रहा है, that should be subtracted, means हमें घटाना है। तो घटाने के लिए हमें क्या नंबर लेना पड़ेगा, हमें इससे ज्यादा नंबर लेना पड़ेगा। ओके, नहीं सॉरी, घटाएं, इसमें से हम क्या घटाएं, यानी कि जो भी नंबर आएगा वो इससे कम आएगा। अगर क्या जोड़े तो हम एक्स्ट्रा लेकर के करते, तो हम यहाँ पर एट ही लेंगे क्योंकि अभी हमने अप्रोक्सीमेट करके देख लिया। एट एट जा सिक्सटी फोर, सिक्स आठ चौक बत्तीस और छः अड़तीस का तीन, आठ चौक बत्तीस और तीन पैंतीस। अब देखिए ये कह रहा है कि परफेक्ट स्क्वायर, अगर ये यहां पर थ्री नाइन सिक्स एट की जगह थ्री फाइव एट फोर होता ये यहां पर, तो ये नंबर क्या होता, हमारा परफेक्ट स्क्वायर होता। तो इसके लिए ये क्या है, थ्री फाइव एट फोर से ये कितना ज्यादा, आठ में से चार गए चार, सोलह में से आठ गए आठ, और ये आठ में से पांच गए तीन। मीन्स अगर ये थ्री एटी फोर इस नंबर में नहीं होता, या अगर इस थ्री एटी फोर, क्योंकि इस परफेक्ट स्क्वायर के लिए रिमाइंडर क्या आना चाहिए, जीरो आना चाहिए, तो ये रिमाइंडर अगर इसमें नहीं होता तो ये क्या आ जाता, हमारा परफेक्ट स्क्वायर आ जाता। तो क्वेश्चन क्या है, what should should be subtracted, तो three eighty four should be subtracted. But इसने पूछा what is the sum of the digits of the whole number, तो आठ और चार बारह और तीन पंद्रह, इनका जोड़ आ गया डिजिट का, तो option number two will be correct. अगला प्रश्न है, the two numbers are in the ratio five is to eight. Okay, ratio वाले क्वेश्चन जब भी आए आपको उसी रेशियो में उसको लेट कर लेना है। Let first number be five x, second number be eight x, and the product of their greatest common factor and smallest inclusion. यहाँ पे ये स्मॉलेस्ट uh, नंबर आना चाहिए। आप यहाँ पे ये भी कह सकते हैं कि ये देखिए जैसे हिंदी में है महत्तम समापवर्तक और लघुत्तम समापवर्तक का गुणनफल ये है। तो हमें पता है एलसीएम और एचसीएफ की property that first number into second number is always equal to LCM and HCF of that number, LCM and multiplication of HCF of that number. तो यहाँ पे एलसीएम और एचसीएफ का जो मल्टीप्लिकेशन है, जो उनका गुणनफल है, वो दिया हुआ है सिक्स सेवन सिक्स जीरो। तो हमें ये मल्टीप्लाई करने के, जैसे अगर नंबर दे रखा है कोई, एलसीएम दे रखा है छः और एचसीएफ दे रखा है दो, तो छः दूनी बारह आएगा, तो ये मल्टीप्लाई करके इसने ऑलरेडी दिया हुआ है। फर्स्ट नंबर है हमारा फाइव एक्स, सेकेंड नंबर है हमारा एट एक्स। ओके, अब देखो ये चीजें मैं यहाँ पे लिख के बता रहा हूँ, बट आपको वहाँ पे नहीं करना, आपको तो डायरेक्ट सॉल्यूशन निकालना है। जैसे अगर मुझे ये शॉर्ट ट्रिक से अगर मुझे वहाँ पे सॉल्व करना रहे तो मैं क्या करूँगा, मुझे पता है ये आठ पंजे चालीस एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर बराबर ये फोर सिक्स सेवन सिक्स जीरो, मैं इसको यहीं पे डायरेक्ट छः चार से काट दूँगा। तो चार एकम चार, चार छः चौबीस, चार निम छत्तीस, एक्स स्क्वायर बराबर वन सिक्स नाइन, मीन्स ये क्या आ गया मेरा तेरह, तेरह पंजे पैंसठ और तेरह अठे एक सौ चार, मीन्स इसका जोड़ कितना आ गया वन सिक्स नाइन। मेरा आंसर जब की जब ये आ जाएगा, option number four will be correct. ये यहाँ मैं आप लोग को समझाने के लिए कर रहा हूँ, अगर ये स्टार्टिंग है, अब समझ आ चुका है तो आप लोग जल्दी से सॉल्व करके इसका कमेंट बॉक्स में आंसर करते रहा करो। नेक्स्ट यहाँ पे देख लीजिए, तो ये क्या आ जाएगा forty x square is equal to six seven six zero, x square is equal to six seven six zero upon forty. ये हमने इसको सॉल्व किया वन सिक्स नाइन, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई थर्टीन आ गई। उसने पूछा क्या है, what is the sum of these numbers, तो फर्स्ट नंबर क्या आ गया थर्टीन फाइव ज़ा सिक्सटी फाइव और ये आ गया तेरह अठे एक सौ चार, इनका जोड़ एक सौ उनहत्तर आ जाएगा। ओके, तो option number four will be correct. Next question है the value of machine is lost every year at the rate of ten percent. यहाँ पे डेप्रिशिएट भी लिखा आ सकता है, दस प्रतिशत ह्रास होता है ये। तो if the present value of the machine is six thousand, what will be the percentage decrease in its value in three years. देखिए परसेंटेज डिक्रीज पूछा है तो हमें यहाँ पे इस वैल्यू से कोई मतलब नहीं है, क्योंकि परसेंटेज डिक्रीज तो वो जितना भी होगा वो, तो ऐसे क्वेश्चन के लिए मैंने बताया था कि आप हंड्रेड लेट कर लो। अब दस परसेंट का डिक्रीज हो रहा है, मीन्स पहले साल दस का डिक्रीज हुआ, तो परसेंटेज का जो सौ पर जो डिक्रीज हुआ वही तो हमारा डायरेक्ट आंसर परसेंटेज में आ जाएगा। ओके, तो ये सौ पे पहले साल दस परसेंट मीन्स वो कितने का हो गया फर्स्ट ईयर के एंड में नाइन्टी का हो गया। नेक्स्ट ईयर फिर अगेन टेन परसेंट मीन्स नब्बे का दस परसेंट नौ आ गया, अब वो चीज़ कितने की रहेगी एटी वन की। फिर से दस परसेंट मीन वो चीज़ वो कितने की रहेगी एट पॉइंट वन की। तो ह्रास कितना हुआ टोटल मिला करके ट्वेंटी, ये इनको जब सबको जोड़ लेंगे तो twenty seven point one percent means option number four will be correct. अब इन केस अगर आपसे पूछा रहता कि कितना ह्रास हुआ तो आप क्या कर देते, सिक्स थाउजेंड का ट्वेंटी सेवन पॉइंट वन परसेंट निकाल देते, वो आपको पता लग जाता। अगर वो पूछता कि वो वैल्यू कितनी है तो ट्वेंटी सेवन अगर हंड्रेड परसेंट में से माइनस किया जाए तो कितना हो जाएगा सत्ताईस तीन तीस, तो ये आ जाएगा टू पॉइंट नाइन और ये सेवेंटी टू पॉइंट नाइन, तो सिक्स थाउजेंड का आप सेवेंटी टू पॉइंट नाइन परसेंट निकाल देते तो जो वैल्यू होती वो निकल आता। तो एनीवेज, तो इस तरीके से आप बड़ी ही जल्दी से निकाल सकते हैं। Here answer will be twenty seven point one.
नेक्स्ट क्वेश्चन है अ पर्सन गेन्स, देखिए मैं थोड़ी जल्दी अब इसलिए करा रहा हूं क्योंकि ये क्वेश्चन थोड़े नंबर्स चेंज हो रहे हैं और ये रिपीट हो रहे हैं। अब मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आप लोग साथ में प्रैक्टिस कर रहे होंगे तो आप लोग भी अब, आप लोग की भी स्पीड अब बन गई होगी, तो इसलिए अब जल्दी से करें। और जिस बच्चे ने अभी नहीं किया है तो वो फर्स्ट पेपर से जा करके देखें, जो फर्स्ट टाइम हमारे साथ जुड़ रहे हैं। तो मैं वहां पे क्या होगा, वहां पे मैंने थोड़ा और एक्सप्लेन कर रखा है तो आप लोग की प्रैक्टिस हो जाएगी उस according. A person gains cost price of 5 items, okay, by selling 25 item, okay. तो हमें क्या करना होता है, let CP of one item is 1 rupees, तो 5 item is 5 rupees and 25 item is 25 rupees. ये क्या आ गया हमारा सीपी। मीन्स हमने, हमने माना कि हमने एक आइटम एक रुपए का खरीदा तो 5 आइटम 5 रुपए का खरीदा तो 25 आइटम हमने 25 रुपए का खरीदा। बट उसने क्या कह रहा है कि 25 आइटम बेचने पे उसको 5 आइटम के, अ, एक minute, gains the cost price of, okay, 25 item बेचने पे जितना उसने 5 आइटम को खरीदा था उतना प्रॉफिट होता है। मीन्स ये 25 का कॉस्ट प्राइस आ गया हमारे पास। अब 25 का सेलिंग प्राइस कितना होगा, तो खरीदा 25 में था, ये प्रॉफिट है, तो सेलिंग प्राइस कितना हो जाएगा उसका, 30 हो जाएगा। Okay, what is his profit percentage, तो प्रॉफिट परसेंटेज कैसे निकलता है, प्रॉफिट अपॉन जो पैसा इन्वेस्ट किया जाता है जो कि होता है सीपी मल्टीप्लाई बाय 100। तो प्रॉफिट है 5 का अपॉन में 25, अगर आप यहां से करें तो ये 1/5 आ जाएगा, और 1/5 किसके बराबर होता है परसेंटेज में, ये 20% के बराबर होता है। तो option number 1 will be correct. Let's see next question. If the core of a cube is increased by 40%, by what percent will it increase in volume? एक कोर है जो कि क्यूब का, जो कि 14% बढ़ जाता है, 40% बढ़ जाता है। तो देखो एक्स लेकर के करने से क्या होगा ना, परसेंटेज में ये जल्दी से आपका आंसर नहीं आ पाएगा। तो एक्स लेकर के ना करने के बजाय हम कुछ ना कुछ एक वैल्यू ले लेते हैं। ओके, यहाँ पे अगर, अ, 1 लेंगे तो 1.4 आ जाएगा, इसलिए मैं लेट कोर ऑफ क्यूब में मान लेता हूं 10 मान लेता हूं। देखो 10 इसलिए माना क्योंकि अगर मैं 1 मानूंगा तो 40% इंक्रीज, 1 का 40% 0.4 होगा, वो पॉइंट में आंसर आएगा। 100 लूंगा तो वो 140 आएगा, थोड़ा ज्यादा आ जाएगा, इसलिए मैंने 10 लिया। ओके, अब वॉल्यूम इसका क्या होता है, साइड का क्यूब होता है, मीन्स इसका वॉल्यूम क्या आ गया, अ, 10 का क्यूब मीन्स थाउजेंड आ गया, थाउजेंड सेंटीमीटर क्यूब आ गया यहाँ पे। अब जो है कह रहा है कि फोर्टी परसेंट इंक्रीज हो गया, तो इंक्रीज्ड कोर क्या है, इंक्रीज कोर कितना हो जाएगा, फोर्टीन हो जाएगा। यहां तक बात क्लियर है। फोर्टीन मैंने इसलिए लिया क्योंकि अगर टेन का अगर आप लोग फोर्टी परसेंट निकालेंगे तो वो कितना आएगा, फोर आएगा। अब टेन का फोर्टी परसेंट फोर, तो आ, वो टेन प्लस फोर कितना हो गया, फोर्टीन हो गया। ओके, तो यहां पे फोर्टीन हमने ले लिया। अब इसका वॉल्यूम क्या आएगा, तो क्या होगा, फोर्टीन का क्यूब हो जाएगा, क्योंकि आ, क्यूब का वॉल्यूम क्या होता है, साइड का क्यूब। तो जो नई साइड है या कोर है हमारा वो फोर्टीन है, तो इसका क्यूब होगा। अब मैं बार बार कह चुका हूं, देखो जो बच्चे पहले से करते आ रहे हैं अगर वो अपनी कमियां सुधार नहीं रहे तो कोई फायदा नहीं है बच्चे इस पेपर को करने का। मैंने पहले भी कहा क्यूब आप लोग याद कर लो, गैप आ रहा है, जो भी टाइम मिल रहा है उसमें याद करो, अपनी कमियां देखो। ये पेपर कराने का मकसद ही यही है कि आप लोग को आपकी कमियां पता लगे और वो कमी आप लोग दूर करते रहो। तो जिसने नहीं याद किया है, अभी भी और भी पेपर सॉल्व होने हैं, वो बच्चे जाके याद कर ले। तो 14 का क्यूब हो जाएगा यहाँ पे 2744। अब क्या पूछा है कि परिमाण में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी। देखो वॉल्यूम पहले ये था, अब वॉल्यूम ये है, वृद्धि कितने की हुई 1744, किस पर, थाउजेंड पर, और इसकी मल्टीप्लाई हंड्रेड से कर देंगे, हमारा परसेंटेज आ जाएगा। तो ये यहाँ पे एक पॉइंट आ जाएगा, means 174.4 will be the required answer. Option number two will be correct. Next question है, A B and C complete a work alone in 20, 24 and 30 hours respectively. Okay, ऐसे क्वेश्चंस को बड़ी ही आसानी से हम ट्री की मदद से कर सकते हैं। A in 20 hours, B in 24 hour and C in 30 hours. ये A, B and C. अब हम तीनों की एफिशिएंसी निकालनी है, तो तीनों की एफिशिएंसी कैसे मान लेते हैं, ये इतने आवर में खत्म करते हैं, इन तीनों का जो एलसीएम आता है 120, ये आ गया हमारा टोटल वर्क, राइट। अब 20 छः एक सौ बीस मीन्स ए की एफिशिएंसी एक घंटे में छः की है, इसकी पाँच की और इसकी चार की। ये यहाँ पर जो आता है ये एफिशिएंसी आता है, राइट। अब तीनों की एफिशिएंसी कुल मिलाकर के कितनी है, छः पाँच ग्यारह और चार पंद्रह, मीन्स एक घंटे में ए बी और सी कुल मिलाकर के पंद्रह काम करते हैं, राइट। अब क्या कहता है आगे question, but A and all of them started working together, together means तीनों ने एक साथ करना शुरू किया, but A and C left the work after six hours. Okay, means छह घंटे तक तो उन्होंने साथ में काम किया है, यहां से तो हमें ये समझ में आया ए एंड बी ने कितने टाइम के बाद छोड़ा है, ए एंड सी ने छह घंटे के बाद छोड़ा है। तो छह घंटे इन्होंने साथ में काम किया, मीन्स नब्बे तो कर चुके, करना कितना था एक सौ बीस, नब्बे हो चुका, मीन्स रिमेनिंग कितना बच गया थर्टी। अब प्रश्न क्या कहता है, in how many hours will B alone complete the remaining work. तो रिमेनिंग वर्क है तीस, इसको बी अकेला, तो बी की एफिशिएंसी है पांच, तो बी अकेला इस काम को कितने टाइम में कर देगा, सिक्स आवर्स में कर देगा। तो आंसर will be six hours. अब यहाँ पे कई बार क्वेश्चन वो आ, जैसे यहाँ पे रिमेनिंग वर्क ना दे करके कंप्लीट वर्क दे देगा, तो छह घंटे उन्होंने पहले लगाए थे, छह घंटे ये, तो इन that case answer आपका हो जाता ट्वेल्व आवर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, two containers A and B have spirit and water in the ratio of three is to five and three is to two. दो कंटेनर हैं, ओके, एक में वाटर और स्पिरिट थ्री इज टू फाइव के रेशियो में है, दूसरे में थ्री इज टू टू के रेशियो में है। Okay, in what proportion must their contents be mixed to obtain spirit and water solution in the ratio nineteen is to twenty one. कहता है कि इनमें से किस रेशियो में हम वाटर और स्पिरिट निकालें कि जो नया जो सॉल्यूशन हो उसमें वाटर और स्पिरिट का रेशियो क्या हो, नाइनटीन इज टू ट्वेंटी वन। देखिए जो इससे पहला पेपर कराया है, पेपर नंबर जो वीडियो नंबर फाइव है आप लोगों की, अगर उस वीडियो में आपने किया हो तो यहाँ पे क्या दिया हुआ था, मैंने क्या उसी दिन मैंने कहा था कि नॉर्मली क्वेश्चन में ये पूछा जाता है कि किस रेशियो में मिक्स करें, ओके, तो वहां पे वहां पे नंबर भी सेम था, बट यहाँ पे ये जो आंसर दिया, ये जो दिया हुआ है ये हमें वहां पे फाइंड आउट करना था, और जो अभी यहाँ पे निकालने के लिए कह रहा है वो वहां पे गिवन था। तो ऐसे क्वेश्चन को करने के लिए हम हमेशा नॉर्मली वैसे क्वेश्चन में यही पूछा जाता है, वो थोड़ा टफ हो गया था, बट उसके लिए भी मैंने आपको तरीका बता दिया है। जिस बच्चे ने नहीं देखा है वो वहां पे जाके वीडियो नंबर फाइव उसकी प्रीवियस पेपर की वो जाके देख सकता है। ओके, अब इसको कैसे करेंगे, देखिए इसमें से और इसमें से मिक्सचर एलिगेशन के मेथड से अगर ये देखा जाए तो हम किसी भी, या तो हम स्पिरिट को ले सकते हैं या वाटर को ले सकते हैं, और उसके बाद हम यहाँ पे निकाल लेंगे। अब यहाँ पे अगर हम स्पिरिट लेते हैं, ओके स्पिरिट है पहले, तो स्पिरिट कितना है इसमें थ्री बाई एट, इसमें कितना है थ्री बाई फाइव, मिक्सचर में कितना है नाइनटीन बाई फोर्टी। ओके, ये था पहले का कंटेनर ए का और ये कंटेनर बी का।
नेक्स्ट, अब हमें इसमें क्या करना होता है, मिक्सचर एलिगेशन में हमें क्रॉस जाकर के इसको माइनस करना होता है। ओके, ये जब भी ये क्वेश्चन आएगा आपको यही तरीका, और फिक्स है, दो ही टाइप बनती है इसमें, या तो ये दिया रहेगा जैसे आंसर, ओके, तो हम ऐसे निकालेंगे, और जैसा वो क्वेश्चन था वो दूसरी टाइप मैंने करा रखी है, आप वहां पे भी जाकर के देख सकते हैं। नेक्स्ट हमें इसमें माइनस करना है और माइनस के साइन को इग्नोर करना है। अब नाइनटीन बाई फोर्टी माइनस ये कितना हो जाएगा, पंद्रह बटे चालीस हो जाएगा। अगर मैं इसको एलसीएम लेकर के माइनस करूं तो ये पंद्रह बटे चालीस हो जाएगा। तो उन्नीस में से पंद्रह का ये कितना आ गया, चार बटे चालीस आ गया। सेम तरीके से यहाँ पे अगर देखें तो आठ से तो ये चौबीस बटे चालीस आ जाएगा। ओके, तो चौबीस में से उन्नीस गई, ये कितना आएगा, पांच बटे चालीस आ जाएगा। तो कंटेनर ई का आंसर ये और कंटेनर बी का आंसर ये। Five by forty is to four by forty means ratio क्या आ गया, five is to four. Option number one will be correct. वहां पे यही आंसर, यहाँ पे वो उस क्वेश्चन में ये दिया हुआ था। चलिए अगला प्रश्न है, an item is sold at a fixed price, a person loses ten percent by selling at six by five of that price. ऐसे प्रश्न जब भी आए जो सिक्स बाई फाइव कह रहा है, एक ऐसा नंबर ले लो जो इससे डिवाइड होता है, पांच लोगे तो हो जाएगा, पच्चीस लोगे तो हो जाएगा, राइट। तो selling it at six by five of that price, तो लेट प्राइस हम मान लेते हैं फाइव मान लेते हैं, ओके, जो ओरिजिनल प्राइस था। अब जो न्यू प्राइस है वो कितना है, सिक्स बाई फाइव, तो six by five of five means वो कितना आ गया, सिक्स आ गया। An item is sold at a fixed price, वो फिक्स्ड प्राइस हमने मान लिया है, जो सोल्ड था वो फाइव था, अब जो न्यू सोल्ड प्राइस है वो है सिक्स। अब आगे प्रश्न देखते हैं, पर्सन लूजेस टेन परसेंट मीन्स इतने में बेचने पर उसको दस प्रतिशत का नुकसान होता है। अगर ये सेलिंग प्राइस है तो दस प्रतिशत का नुकसान means cost price will be equal to what, इसके नाइन्टी परसेंट के बराबर हो जाएगा। तो इसका नाइन्टी परसेंट विल बी, इसका नाइन्टी परसेंट तो हम इसका क्या कर लेंगे, आ, एक मिनट, ये जो है ये नाइन्टी परसेंट के बराबर है, तो ये नाइन बाई टेन के इक्वल होगा। तो यहां से हम क्या कह सकते हैं कि ये सिक्सटी बाई नाइन, ये हमारा क्या आ गया, ये कॉस्ट प्राइस आ गया। मीन्स ये इतने में उसने खरीदा था, क्योंकि ये सेलिंग, ये छह है, ये सेलिंग प्राइस दिया हुआ है और इतने में बेचने पे दस परसेंट का लॉस हो रहा है, तो लॉस का मतलब कॉस्ट प्राइस जो होगा उसके नाइन्टी परसेंट के बराबर होगा, वो ये आ गया, कॉस्ट प्राइस आ गया हमारा। अब क्या पूछता है, what is its loss percentage at the original price. Okay, original price क्या है, ओरिजिनल प्राइस फाइव है। अगर वो इतने में बेचे तो उसे कितने प्रतिशत का लॉस होगा, तो हमें इसके लिए क्या करना पड़ेगा, इसमें से इसको माइनस करना पड़ेगा, फाइव माइनस सिक्सटी अपॉन नाइन, सॉरी ये इसमें से माइनस होगा क्योंकि ऑब्वियस सी बात है कॉस्ट प्राइस ज्यादा है सेलिंग प्राइस कम है तभी तो लॉस हो रहा है, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा, नौ एकम नौ, नौ पंजे पैंतालीस, तो ये आ जाएगा हमारा फिफ्टीन अपॉन नाइन। अब प्रश्न क्या पूछा है, लॉस परसेंटेज, तो ये हमारा लॉस आ गया फिफ्टीन अपॉन नाइन, सीपी कितना है sixty upon nine multiply by hundred, तो ये नाइन से नाइन गया, ये वन अपॉन फोर, मीन्स हमारा क्या आ गया वन अपॉन फोर का मतलब twenty five percent is the loss. Option number four will be correct. Next question है, uh, thirty five six six is divided among A, B and C in such a way that five times the share of A, okay, five times the share of A is equal to three times the share of B, B के तीन गुना के बराबर और C के दो गुना के बराबर। तो ऐसे में हमें सबसे पहले क्या निकालना है, A is to B is to C निकालना है। पाँच दिया पंद्रह दूनी तीस, इन तीनों का एलसीएम तीस आ गया, तो पाँच छः तीस, दस दिया तीस, पंद्रह दूनी तीस, means A is to B is to C क्या आ गया, six is to ten is to fifteen आ गया। What is the share of B, B का शेयर कितना है ten upon ten plus six plus fifteen, दस या सोलह पंद्रह इकतीस। हमें किसकी वैल्यू निकालनी है, what is the share of B, okay B की वैल्यू आ गई है। अब इसको हम कर देंगे थर्टी फाइव सिक्स सिक्स से डिवाइड। देखो नॉर्मली ये फिक्स है कि भाई यहाँ तक ये आ रहा है और हमारा कोई भी आंसर पॉइंट में नहीं है तो ऑब्वियस सी बात है ये कटेगा। तो आप इसको सॉल्व कर लेंगे थर्टी वन से, तो ये आ जाएगा थर्टी वन, नाइन जा तीन निम सत्ताईस और ये टू सेवेंटी नाइन, इक्कीस और पाँच छब्बीस, दो सौ छियासठ, टू सिक्सटी सिक्स आ गया। यहाँ पे टू सिक्सटी सिक्स बचा, फिर तीन से इसको फिर से कर देंगे, तीन निम सत्ताईस आठ, यानी कि हमें इसे कितने बारे में लेके जाना पड़ेगा, आठ बारी में, तो तीन अठे चौबीस और दो सौ अड़तालीस, तो ये कितना हो गया, अड़तालीस दो पचास, सोलह दो अठारह, एक सौ छियासी, तो तीन छिक अठारह मीन्स एक सौ छियासी वो आ गया। तो क्या आ गया यहाँ पे नाइन एटी सिक्स, यहाँ पे जीरो और है, तो nine eight six will be the required answer. अब एक और बात है यहाँ पे ध्यान से समझो, जब भी क्वेश्चन पढ़ो ऐसे क्वेश्चन में ऑप्शन पे भी एक बार नजर जरूर जानी चाहिए। मैंने जब यहाँ पे इकतीस निम्मे किया, यहीं पे मेरा क्वेश्चन खत्म हो गया, क्योंकि ऑप्शन में किसी में भी स्टार्टिंग में नाइन इसके अलावा कहीं पे है ही नहीं। तो यहाँ पे हम कंप्लीट कर रहे हैं, पर आपको जब प्रैक्टिस करनी है तो बस ऐसे ही करनी है, ठीक है। गलत होगा वो बाद में चेक कर लेना आप लोग। चलो अगला प्रश्न देखते हैं।
Twelve people working eight hours a day earn one six eight double zero in five days. Okay, तो ऐसे क्वेश्चन के लिए formula M one D one H one upon W one is equal to M two D two H two upon W two. बारह आठ और पाँच अपॉन में ये डब्ल्यू वन आएगा, मीन्स ये वन सिक्स एट डबल जीरो आएगा। बारह पीपल, बारह मैन, फाइव डेज, एट आवर्स। ये डब्ल्यू वन इधर आएगा और ये डब्ल्यू, क्योंकि ये डब्ल्यू टू की वैल्यू हमें निकालनी है वो इधर, तो ये हमें पहले से ही एंटिसिपेट करके रखना है कि ये इधर आ जाएगा, ये इधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, फिर डिवाइड होएगा। तो हम इसको नीचे क्यों लिखे, हम पहले ही से डायरेक्ट इधर लिख देते हैं। मल्टीप्लाई एम टू, एम टू कितना एटीन, ओके सिक्स इंटू एट, ये आ गया हमारा। अब ये इधर आकर के कटना है, आठ से ये आठ कैंसिल, छः दूनी बारह, दो पंजे दस, तो ये इसका एक जीरो चला गया। अब यहाँ पे डायरेक्ट गुना करो, अठारह जीरो जीरो, अठारह अट्ठे एक सौ चौवालीस। अब देखो क्वेश्चन यहीं पर ख़त्म हो गया, क्योंकि लास्ट में चार किस में है, सिर्फ यहीं पर है, बाकी किसी में नहीं है, यहीं पर ख़त्म है। बट फिर भी हम एक बार कर लेते हैं, अठारह अट्ठे एक सौ चौवालीस, चौदह, ओके एक मिनट, जीरो अठारह अट्ठे एक सौ चौवालीस, चार चौदह, अठारह छिक एक सौ आठ, चार बारह और ये बाईस का दो हासिल लग गए बारह, अठारह एकम अठारह और बारह तीस, तीस दो सौ चालीस, as you can see is the required answer. But वहां पे टाइम बचाना है, ये इतना नहीं करना है। अगला प्रश्न कहता है the average weight of boys in a class is sixty. Okay, हमें नहीं पता बॉयज कितने हैं, and the average weight of girls is fifty K G. If the average weight of the entire class is fifty six, what is the ratio of boys to girls? ठीक है, हमें नहीं पता भाई, तो let number of boys, number of boys हम बी मान लेते हैं और नंबर ऑफ गर्ल्स को हम जी मान लेते हैं। हमारे लिए इजी हो जाएगा क्योंकि जो भी आंसर आएगा हम बी एंड जी में उसको आसानी से कन्वर्ट कर लेंगे। अब बॉयज का टोटल वेट कैसे निकलेगा, सिक्सटी मल्टीप्लाई बी, ठीक है, क्योंकि एवरेज वेट उनका दे रखा है सिक्सटी, उसको हम बी से मल्टीप्लाई कर देंगे, वो उनका टोटल वेट निकल गया, प्लस इसी तरीके से फिफ्टी गर्ल्स का। अब पूरी क्लास का एवरेज वेट कैसे निकलेगा, जब इसको टोटल बॉय प्लस गर्ल्स जो भी है उसको हम उससे डिवाइड कर देंगे, जो कि कितना है ये फिफ्टी सिक्स। अब ये बस इसकी मल्टीप्लाई होनी है, यहाँ पे fifty six boy plus fifty six girl, इसको मैं कट कर देता हूँ यहाँ पे, ये इधर आके four boy equal six girl, अब बॉय अपॉन गर्ल क्या आ जाएगा, six upon four means three is to two. Option number two will be correct. बड़ी आसानी से निकल गया। चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं जल्दी से। What is the unit digit in this? तो ऐसे के लिए हमें सिर्फ यूनिट डिजिट से मतलब है और पावर को हम चार से डिवाइड करते हैं। जो बच्चे फर्स्ट टाइम देख रहे हैं उनके लिए बता दूं, इकाई का अंक लेना है, पावर को चार से डिवाइड करना है, जो रिमाइंडर आता है वही पावर हो जाएगी। अगर एक आता है तो एक, दो आता है तो दो, तीन आता है तो तीन, अगर जीरो आता है तो पावर चार लेनी है। तो यहाँ पे चार छह चौबीस, एक रिमाइंडर आया, माइनस आठ की पावर यहाँ पे जीरो है, मीन्स ये चार रिमाइंडर आएगा और प्लस तीन की पावर एक हो जाएगा। ओके, तो अब दो और तीन ये पांच हो गया हमारा, अट्ठू अट्ठू एट, इसको चार बार मल्टीप्लाई करना है। ओके, अट्ठू अट्ठू चौसठ, चार अट्ठे बत्तीस का दो, दो अट्ठे सोलह का ये छः आ गया। ओके, अब यहाँ पे माइनस वन आंसर मत कर देना, वो गलत हो जाएगा, क्योंकि ऑब्वियसली बात है ये जो दोनों जुड़ के नंबर हैं तो ये बड़ा नंबर आएगा, तो यहाँ पे इससे इसके आगे भी कुछ है तो यहाँ पे कैरी ले लेंगे, पंद्रह में से छह गए नौ, option number one will be correct. Next question है, कहता है a train travels at a speed of 120 kilometre per hour without halt and at a speed of 110 kilometre per hour with halt. Okay, means एक घंटे में उसने 110 किलोमीटर तय किया, जबकि वो बीच में कहीं ना कहीं रुका, हमें नहीं पता वो कितनी देर रुका, बट अगर वो नहीं रुकता तो वो, अगर वो नहीं रुकता मीन्स तो उसकी एवरेज स्पीड क्या होती, 120 किलोमीटर पर आवर। मीन्स एक घंटे में उसने कितनी दूरी तय करी हॉल्ट करने के बाद, 110, राइट। अगर वो नहीं रुकता तो वो कितनी देर में ये 110 किलोमीटर कितनी देर में कवर कर लेता, तो ग्यारह बटे बारह, और इसको जब हम 60 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो बारह पंजे साठ, मतलब क्या है ये 55 क्या आया कि ये जो 110 किलोमीटर जो उसने एक घंटे में तय किया है रुकने के बाद, अगर वो नहीं रुकता, वो 120 की स्पीड से ही चल रहा होता तो ये 55 मिनट में कवर हो जाता। तो इसका मतलब जो उसने कवर किया कितने में, 60 में, 5 मिनट कहाँ गए, तो ये 5 मिनट उसने हॉल्ट किया, वो जो हॉल्ट था उसका वो 5 मिनट रुका था। तो how many minute does the train stop? Okay, तो train stop for 5 minute will be the required answer. Next question पे आते हैं जल्दी से। When the numerator is increased by When the numerator is increased by 150% and denominator reduced by 50%, the fraction becomes 4 by 3. Okay, तो let numerator be x, ये 150% से इंक्रीज हो गया, तो इंक्रीज होने के बाद वो हो कितना गया, 250% हो गया। देखो मैं सारा का सारा एक्सप्लेन नहीं करूंगा, शॉर्ट ट्रिक यहाँ पे हमें फटाफट करना भी है। तो देखो मतलब मीन्स वो 100% अपने आप में है और 150% इंक्रीज हो गया, तो टोटल कितना हो गया, वो 250% हो गया। ओके, इसी तरीके से रिड्यूस्ड बाय 50%, तो अगर वो y था तो पहले वो 100% था, 50% रिड्यूस हो गया, मीन्स बचा कितना, 50% बचा। तो ये जो है ये नए, अ, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का रेशियो है जो कि किसके बराबर है, फोर अपॉन थ्री के। तो इसको सॉल्व करो, यहाँ पे 100 से 100 कैंसिल, अ, ओके, ये 50 है तो ये क्या आ जाएगा, फाइव अपॉन वन। तो x अपॉन वाई की वैल्यू निकालनी है तो ये क्या हो जाएगा, वन अपॉन फाइव आ जाएगा, मीन्स चार बटे पंद्रह। Option number 1 will be correct. अगला प्रश्न, ओके, अगला प्रश्न कहता है, देखो मैं जब करता था तो इस क्वेश्चन में मैं कई बार कंफ्यूज रहता था, नॉर्मली मैं आपको बताऊं, क्योंकि क्या लेट करे पॉइंट होने की वजह से थोड़ी ये दिक्कत आ जाती थी। तो आपको क्या करना है, मैं कंप्लीट इसको आज सॉल्व कर देता हूं। लेट 583 ए और 563 को मैंने बी मान लिया। अब देखो 583 ए है तो यहां पे क्या हो गया, a upon ten multiply a upon ten plus, अ, ये बी अपॉन टेन, मीन्स इसको मैं बी स्क्वायर अपॉन हंड्रेड लिख सकता हूं। ओके, और ये plus a b, a b upon में 100। तो अगर मैं सिर्फ ऊपर वाले को सॉल्व करूं तो यहाँ पे ये क्या आ जाएगा, ए स्क्वायर अपॉन हंड्रेड आ जाएगा। तो ये क्या आएगा, a square, uh, plus b square plus a b upon hundred आ जाएगा। यहां तक क्लियर। नेक्स्ट यहां पे ये क्या है, a cube minus b cube. अब इसके अपॉन में a cube minus b cube. अब a cube minus b cube का फॉर्मूला क्या होता है, a minus b, a square plus a b plus b square. दो ही फॉर्मूले आते हैं, a cube plus b cube, तो उसमें होता है a plus b, a square minus a b plus b square, और यहाँ पे a square minus a b plus b square हो जाता है और इसमें ये आ जाएगा। तो अब देखो ये क्या आएगा, a minus b upon a square plus a b plus b square, इसके नीचे वन एडन है तो ये क्या होगा, ये ऊपर जाके ऐसे पलट जाएगा, a minus b upon a square plus a b plus b square. Okay, now you will see a square plus a b plus b square, a square plus a b plus b square, ये कट गया, हमारे पास बचा क्या, one upon hundred multiply by जब इसको सॉल्व करेंगे तो ये one upon hundred multiply by one upon A minus B आएगा। ए माइनस बी की वैल्यू यहाँ से देख सकते हैं, ये कितना आ जाएगा, ट्वेंटी आ जाएगा। तो हम इसे क्या लिख सकते हैं, one upon hundred multiply by one by twenty. अब इसे सॉल्व कर दो, यहाँ पे दो से ये ज़ीरो इधर ले लेते हैं फॉर द टाइम बीइंग, तो ये कितना आ जाएगा, पॉइंट फाइव आ जाएगा। अब ये तीन ज़ीरो हैं तो ये कितना आ जाएगा, point triple zero five, zero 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 five will be the required answer. तो here option number three will be correct. Next question है, the speed of a boat in stagnant water is 12 kilometre per hour. कुछ बच्चों के कमेंट थे कि ये क्वेश्चन समझ में नहीं आया है, तो एक, एक बार इसे अच्छे से समझते हैं। The speed of boat in stagnant water, stagnant water means still water. अगर वाटर बिल्कुल शांत है तो बोट है वो 12 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से वो जाएगा। अब देखो, अगर स्पीड ऑफ स्ट्रीम है, मीन्स धारा भी कुछ गति से बह रही है, अगर सपोज करते हैं धारा की 2 किलोमीटर पर आवर है, तो अगर वो इसी डायरेक्शन में जा रहा है तो उसकी स्पीड क्या हो जाएगी, 14 हो जाएगी। और अगर वो ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रहा है तो उसकी स्पीड 12 माइनस दो दस हो जाएगी। ओके, तो हम इसको कहते हैं अपस्ट्रीम स्पीड और इसको कहते हैं, जो ये 14 हो गई, इसको डाउनस्ट्रीम स्पीड कहते हैं। अब प्रश्न पढ़ते हैं। ये दिया हुआ है 12 kilometre, she can return to her original place in the downstream after going 24 kilometre upstream. Means 24 kilometre वो अपस्ट्रीम गया धारा के, अगर धारा इधर है तो वो अपस्ट्रीम गया 24 किलोमीटर और 24 किलोमीटर जाके वो वापस आया। मीन्स ये तो अपस्ट्रीम गया और ये डाउनस्ट्रीम आया, क्योंकि एक बार धारा के विपरीत गया तो एक बार धारा के साथ आएगा। टोटल इस काम में उसको लगे 4 आवर एंड 30 मिनट, ठीक है, 24 kilometre upstream and 24 kilometre downstream. अब उसमें स्टिल वाटर की स्पीड दे रखी है 12, तो find the velocity of current, या जो, अ, करंट की जो स्पीड है वो निकालनी है। अब देखो करंट की स्पीड ऑब्वियसली बात है इनमें से ही कोई ना कोई होगी, हमें ये पता 4 आवर एंड 30 मिनट है, 12 हमें स्पीड वो दी गई है। अगर वो 5 होगा, अगर स्पीड ऑफ स्ट्रीम 5 होगा तो डाउन स्ट्रीम में स्पीड हो जाएगी उसकी 17 और अपस्ट्रीम में स्पीड हो जाएगी उसकी 12 में से 5 गए 7, ठीक है। तो जो हमारी इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा हम वो ले लेंगे, ठीक है। तो नॉर्मली तरीका ये होता है कि जो बीच का होता है हम वो लेते हैं, 2 और 5 है तो 2 5 ना लेकर के हम 3 या 4 में से कोई एक ले लेते हैं, ठीक है। वैसे भी 5 हमारा चेक हो ही चुका कि ये होगा नहीं। चलिए 4 लेते हैं सबसे पहले। तो 4 अगर स्पीड ऑफ स्ट्रीम है तो डाउन स्ट्रीम में स्पीड क्या हो गई उसकी, 12 प्लस 4 मीन्स 16 किलोमीटर, और अपस्ट्रीम में क्या हो गई स्पीड उसकी, 12 माइनस 4 मीन्स 8 किलोमीटर पर आवर। अब डाउनस्ट्रीम 24 किलोमीटर है तो ये 24 16 की गति से उसको जाने में कितना टाइम लगेगा, 1.5 आवर। और अपस्ट्रीम भी 24 है तो वो 8 की स्पीड से उसको जाने में कितना टाइम लगेगा, 3 आवर। टोटल अपस्ट्रीम और डाउनस्ट्रीम जाने में उसको कितना टाइम लग गया, 4.5 आवर। और यही तो इसने बोल रखा है 4 आवर एंड 30 मिनट्स। ओके, अच्छा एक और गलती मैं यहाँ पे बता दूं, कई बार ये 4.5 आवर आता है तो 0.5 को बच्चे 50 मिनट ले लेते हैं, ये गलती मत कर देना। 0.5 का मतलब आधा घंटा है ये, तो ये 1/2 और एक घंटे में 60 मिनट होते हैं, तो इसको कन्वर्ट करोगे ये तो ये 30 मिनट आएगा। तो here option number 3 will be correct. Next question देखते हैं। Okay, if the diagonal of a rectangle is 13 centimetre, if the diagonal of a rectangle is 13 centimetre, rectangle की प्रॉपर्टी ये 90 डिग्री का होता है, ये 13 का है। तो अगर हमें ट्रिपलेट पता है तो 13 के ट्रिपलेट क्या होते हैं, 5, 12 और 13। तो 5, 12 और 13 ये हमने फटाक से यहाँ पे लिख लिया। अब आगे देखते हैं क्या कहता है। ओके, और भी ट्रिपलेट हो सकते हैं, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग देखते हैं। पेरीमीटर दिया हुआ उसने 34, okay, L B L B means 2 twice of L plus B equals कितना दिया हुआ 34, मीन्स एल प्लस बी की वैल्यू कितनी आ गई, 17 आ गई। अब अगर यहाँ पे 12 और 5 देखो, 17 मीन्स एल प्लस बी की वैल्यू 17 है, मीन्स इक्वेशन हमारी सेटिस्फाई हो रही है, तो इसका मतलब इस रेक्टेंगल की लेंथ और ब्रेड्थ यही है। Then how many centimeter square is the area of rectangle? Okay, area of rectangle L into B, 12 पंजे 60, option number 1 will be the correct answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है, आ, ये आपके सामने टेबल दी गई है। In the figure given in the table is presented as a pie chart, then what is the central angle in the nearest absolute degree of the area representing the interval in which the me-, okay, median is contained, जिसमें मीडियन आएगा। तो देखिए मीडियन निकालने के लिए हमें क्या करना होता है, फॉर्मूला क्या होता है उसका, L plus N by two minus C F upon में F multiply by H। Okay, ये होता है फॉर्मूला लोअर लिमिट। अब कैसे लेते हैं हमें, सबसे पहले देखो ये हमें x निकालना होता है, ये हमें f दी हुई है। ओके, f की वैल्यू हमारे पास क्या है, 22 64। तो हमें सबसे पहले मीडियन निकालने के लिए कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी निकालनी पड़ती है। तो कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी यहाँ पे क्या हो जाएगा, जस्ट वो फ्रीक्वेंसी का जोड़ हो जाता है। ठीक है, तो फ्रीक्वेंसी का जोड़ हम यहाँ पे कर लेंगे। अ, ये था पहले 22 और 22 और 6 2 8, ये हो जाएगा हमारा 86, 86, 88, आठ जो 14, ये 148, 50, 220, और ये हो गया हमारा 300 और ये हो गया हमारा 400। ठीक है, ये हमारी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी आ गई। अब मीडियन निकालने के लिए, मीडियन निकालने के लिए हम क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी का हाफ देखते हैं। अब 400 का हाफ कितना आएगा? 400 का हाफ आएगा हमारा 200। तो जो 200 से ज्यादा वाला जो रहता है वो टाइम इंटरवल आता है। तो 200 से ज्यादा 220, 1 2 3 4, यानी कि 1 2 3 4, यानी कि वो जो मीडियन आएगा वो किसमें आएगा? इसमें आएगा। ठीक है, तो यहाँ पर इसकी लोअर लिमिट क्या होगी? 110 और ये 120। ओके, अब पूछा क्या है? The area representing the interval in which the median is contained. Okay, तो मीडियन किसमें कंटेन करेगा? 110 और 120 के बीच में। अब इसका वो एरिया कितना है? 72 है। तो अगर पाई चार्ट में इसको शो किया जाता, टोटल देखो कितना है, टोटल है 400। इस 400 में हमें शो करना है 360 डिग्री, तो 1 डिग्री 1 के लिए होगा 360 अपॉन 400 और इस 72 के लिए हो जाएगा ये मल्टीप्लाई हो जाएगी। तो इसको चार निम छत्तीस, दस, नौ दूनी अठारह, नौ सत्ते तिरसठ और एक चौंसठ, सिक्सटी फोर पॉइंट एट आया, नियरेस्ट टू 65 है, means option number C will be correct over here, third option will be correct. Next question है, कहता है what is the average height. अब सेम आपके पास टेबल दी गई है, इसमें हमें छात्रों की औसत ऊंचाई मींस एक्स बार की हमें वैल्यू निकालनी है, एक्स बार की हमें वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो एक्स बार के लिए आ, सबसे पहले हमें क्या निकालना होता है, sigma F X upon sigma F. तो एक्स की वैल्यू लेंगे सबसे पहले। एक्स की वैल्यू कैसे निकलती है, 80 प्लस 90 अपॉन 2, तो आठ नौ दो एक सौ सत्तर बटे में दो, ये कितना आ जाएगा, पिचासी आ जाएगा। और नॉर्मल इसका शॉर्ट ट्रिक क्या बताया कि बस इसके बीच में कितना है, 10, 10 का आधा 5, तो इसमें लोअर लिमिट में 5 ऐड करते चले जाओ, तुम्हारा निकलता चला जाएगा। तो ये हो गया 85, 95, 105, 115, 125 और ये 135। ये x की वैल्यू आ गई। अब यहाँ पे f कितना दिया हुआ है, ये है 22, ये है 64, ये 62। देखो ऐसे क्वेश्चन में सिर्फ कैलकुलेशन होती है, क्वेश्चन में है कुछ नहीं, हमें कुछ भी दिमाग नहीं लगाना, बस कैलकुलेशन में ही जो टाइम लगना है वो लगेगा। अब हमें क्या निकाल लेना है, एफ एक्स। तो बाईस इंटू पिचासी, अब देखो करना कैसे है, थोड़े आपको अब मल्टीप्लाई में जितना टाइम लग, मतलब लगाओगे उतना लेट होता चला जाएगा। तो 22 के लिए मैंने आपको क्या बताया है कि 11 इंटू दो कर दो इस 22 को। अब 11 के लिए इसी तरीका है, 5, 5 दूनी 10 हो गया, हासिल 1, ठीक है। फिर 8 5 और 13, जो वो पेयर बनाने का तरीका है 11 वाला, 8 5 13, 13 दूनी 26, 26 और 1 कितना आ जाएगा, 27 आ जाएगा।
ठीक है, तो ये आ गया हमारा सत्ताईस का सात, कैरी दो आ गया। नेक्स्ट अब क्या बचा, आठ बचा, आठ दूनी सोलह और जो कैरी बचा था हमारा दो, सोलह और दो अठारह, मीन्स इसकी मल्टीप्लाई ये आ गई वन एट सेवन जीरो। अब हमें पिचानवे की चौंसठ के साथ करनी है, तो क्या हो गया, ये चौंसठ सौ डायरेक्ट हो गया। अब चौंसठ सौ की पाँच से तो दस से छः सौ चालीस, इसका आधा कितना आ जाएगा, तीन सौ बीस आ जाएगा। माइनस किया, ये हमारा क्या आ गया, इकसठ अस्सी आ गया। तो इस तरीके से जल्दी से जल्दी कर सकते हो, सॉरी साठ अस्सी आएगा, ठीक है, क्योंकि इकसठ में तो फिर वो पैंसठ सौ हो जाता। नेक्स्ट इसी तरीके से बासठ, तो वो बासठ सौ आ गया, बासठ सौ में तीन सौ दस और ऐड कर देंगे तो वो हमारा कितना आ जाएगा, पैंसठ दस। देखो नॉर्मली आपको ये बहुत टाइम लगाएगा, बट ये इस तरीके से करोगे तो बहुत इजीली आपका हो जाएगा। सेम वे में बहत्तर सौ, सात सौ बीस और तीन सौ साठ, इसको ऐड करना है मुझे, तो बहत्तर सौ में सात सौ बीस जुड़ा सेवन नाइन, तो ये टोटल आ जाएगा एट टू एट ज़ीरो, ठीक है। एक सौ पच्चीस अठे हज़ार हो गया, तो ये हज़ार और एक ज़ीरो और, और ये one three five double zero, ये तो आ ही गया। अब इन सबको ऐड कर लो, ज़ीरो आठ और एक नौ, नौ सात सोलह और आठ चौबीस, चार हासिल लग गए दो, आठ पाँच तेरह, दो पंद्रह, पाँच बीस, बीस दो बाईस का दो हासिल दो, तीन नौ छः पंद्रह तेईस तीन छब्बीस, दो और दो ये चार, तो four six two four zero. अब इसको हमें सिग्मा एफ इससे किससे डिवाइड करना है, फोर हंड्रेड से, तो मैं सिर्फ हंड्रेड चार से डिवाइड कर लूँगा, क्या जाएगा चार एकम चार, फिर से ये चार एकम चार, दो बीस, चार पंजे बीस, चार छः चौबीस, अपॉन में ज़ीरो था, तो one one five point six means option number three will be correct. तो मैं उम्मीद करता हूं कि क्योंकि इतने पेपर कर चुके हैं तो आप लोग की स्पीड बढ़ गई होगी थोड़ा सा, जहां दिक्कत है कमी है वो आप देखकर दूर करें।